क्या अभी अपने मोबाइल फ़ोन में Whatsapp को छुपाना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता Whatsapp को कैसे हाइड किया जाता है? तो दोस्तों, आज के इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में Whatsapp को कैसे छुपा सकते हो, यानी कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में Whatsapp को कैसे हाइड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं।
लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए आते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, ताकि हम जो भी वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत मिल सके।
दोस्तों, मोबाइल फ़ोन में Whatsapp को छुपाने से पहले आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास दो Whatsapp अवेलेबल है, ठीक है। अभी आपके सामने मैं ये दोनों Whatsapp को हाइड करके आपको दिखाऊंगा मेरे मोबाइल फ़ोन में। तो दोस्तों, अपने मोबाइल फ़ोन में इन दोनों Whatsapp को हाइड करने के लिए आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग में जाना पड़ेगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, मैं मेरी फ़ोन की सेटिंग में आ चुका हूँ। यहाँ पर आने के बाद आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको इधर एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी का, ठीक है। तो आपको सिंपल से प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। तो आपको यहाँ पर प्राइवेसी एंड ऐप इनकरप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है, जैसे कि हमने कर दिया। प्राइवेसी और ऐप इनकरप्शन पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको ये क्या बोलेगा कि आपको यहाँ पर नया अपना पासवर्ड सेट करना पड़ेगा। और आपको नीचे और एक ऑप्शन दिया गया है जिसका नाम है पासवर्ड ऑप्शन, ठीक है। तो आपको सिंपल से पासवर्ड ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब आप पासवर्ड ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो ये आपको बोलेगा कि आप 4 डिजिट का पासवर्ड भी रख सकते हो और पैटर्न लॉक भी रख सकते हो। अब ये डिपेंड करता है कि आप अपने Whatsapp को कौन सा लॉक लगाना चाहते हो, इसलिए हम सिंपल से 4 डिजिट का पासवर्ड चूज़ कर लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो हमने 4 डिजिट का पासवर्ड चूज़ कर लिया है। अभी यहाँ पर हमें 4 डिजिट का पासवर्ड सेट करना पड़ेगा। तो मैं सिंपल से 2580 डाल देता हूँ। 2580 डालने के बाद ये मुझे फिर से बोलेगा कि वेरीफाई करिए, इसलिए मैं फिर से मेरा वही पासवर्ड डाल देता हूँ 2580। 2580 फिर से डालने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा, ठीक है। तो आपको सबसे नीचे और एक ऑप्शन मिलेगा हाइड ऐप्स का, ठीक है। तो आपको सिंपल से हाइड ऐप्स के ऊपर क्लिक कर देना है। जब आप हाइड ऐप के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे वो सारे के सारे यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको अपने दोनों Whatsapp खोजने पड़ेंगे। जैसे कि मैं मेरे को देख सकते हो दोस्तों, पहला वाला Whatsapp मिल गया और उसके आगे एक बटन दिया है, ठीक है। तो उसके ऊपर क्लिक कर दूंगा मैं। उसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद ये मुझे पूछेगा हाइड Whatsapp, ठीक है। तो नीचे कंफर्म कर दूंगा मैं। उसके बाद मेरा सेकंड वाला Whatsapp मैं खोजूंगा। अभी दोस्तों देख सकते हो सेकंड वाला Whatsapp भी मुझे मिल चुका है। तो इसके ऊपर मैं उसके साइड में जो बटन है इसके ऊपर भी क्लिक कर दूंगा, फिर से इधर कंफर्म कर दूंगा। कंफर्म करने के बाद दोस्तों अभी ये दोनों के दोनों Whatsapp मेरे फ़ोन में से हाइड हो चुके हैं। पहले तो मैं दिखा देता हूँ आपको कि हाइड हुए है या नहीं। बैक आ जाएंगे, इसके लिए बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों देख सकते हो YouTube के साइड में मेरा पहला वाला Whatsapp था और सबवे सर्फर्स के सामने मेरा दूसरा वाला Whatsapp था, जो कि अभी मुझे मेरे फ़ोन में दिखाई नहीं दे रहे। अभी हमको हमारे हाइड एप्लीकेशन देखने हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फिर से हम हमारी सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद इधर प्राइवेसी का ऑप्शन दिखेगा आपको, तो सिंपल से प्राइवेसी के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे।
प्राइवेसी के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको फिर से यहाँ पर प्राइवेसी एंड ऐप इनकरप्शन पे क्लिक कर देना है। जब आप प्राइवेसी एंड ऐप इनकरप्शन पे क्लिक कर दोगे तो आपको ये बोलेगा एंटर your privacy password. दोस्तों पहले हमने जो पासवर्ड सेट किया था 2580, वही पासवर्ड हमें यहाँ पर डालना है। जैसे कि मैं डाल देता हूँ 2580 डालने के बाद अभी ये ओपन हो चुका है। तो आपको नीचे सबसे एक ऑप्शन मिलेगा व्यू हिडन ऐप्स का, ठीक है। तो आपको सिंपल से उसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद आप लोग देख सकते हो इधर हिडन ऐप्स में व्हाट्सअप 1 और व्हाट्सअप 2 अवेलेबल है। इस तरह से दोस्तों आप भी अपने whatsapp ko hide कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर।